हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने channel natural beauty with Anshu में। तो फ्रेंड, आज की जो रेमेडी है वो विंटर स्पेशल है। जैसे कि सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है तो ऐसे में हमारी स्किन जो है एकदम रूखी सूखी लगती है, ड्राई ड्राई सी लगती है, बिल्कुल भी ग्लो नहीं रह जाता है हमारे फेस पे। और उसके ऊपर जब हम मेकअप भी करते हैं तो मेकअप जो है हमारे स्किन में अच्छे से मिक्स नहीं होता है, तो मेकअप भी अजीब सा ही लगता है। हम चाहते हैं कि मेकअप कर ले जिससे हमारे फेस पे एक अच्छा सा ग्लो आ जाए, बट ऐसा होता नहीं है क्योंकि जो हमारी स्किन होती है एकदम डिहाइड्रेट होती है, रूखी सूखी सी रहती है, तो उसके ऊपर मेकअप भी अच्छा नहीं लगता है। तो आज की जो रेमेडी है बहुत ही इफ़ेक्टिव है और अच्छी बात यह है कि आपको इसे डेली नहीं बनाना है, इसे बना के आप स्टोर कर सकते हैं वन वीक के लिए। तो यहाँ पे हमने लिया है लेमन। लेमन को मैं इस तरह से ग्रेट कर ले रही हूँ। ये जो ऊपर का छिलका है बस इतना सा ही पार्ट हमें चाहिए। आप चाहे तो नाइफ की मदद से इसके छोटे छोटे पीसेस करके भी ले सकते हैं, लेकिन इसको अगर इस तरह से ग्रेट करेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है हमें। तो यहाँ पे मैंने एक लेमन ग्रेट कर लिया है। इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी थी। वन वीक के लिए हमें इसे स्टोर करके रखना है, तो उसी हिसाब से मैं क्वांटिटी ले रही हूँ। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, दस से पंद्रह दिनों तक भी रख सकते हैं आप इसे। तो यहाँ पे मैंने लेमन को ग्रेट कर लिया है और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल जो है सर्दियों में बहुत इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये क्या है, जब बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ने लगती है तो ये जम जाता है। तो यहाँ पे बस थोड़ा सा ही मैं ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो पिंच हल्दी ऐड किया है। ये गांठ वाली हल्दी है, उसका पाउडर मैं बना के रखी हूँ। मैंने आप लोगों को भी बोला है कि गांठ वाली हल्दी लेके आप पाउडर बना के रख लीजिए, क्योंकि जब हम कोई रेमेडी तैयार करने जाते हैं उस टाइम अगर हम सोचे कि बना ले तो नहीं होता है। उसके बाद मैंने आधा चम्मच एलोवेरा जेल ऐड किया है और यहाँ पे मैं ले रही हूँ विटामिन ई की कैप्सूल। एलोवेरा जेल ये मार्केट वाला है, क्योंकि हमें इस रेमेडी को स्टोर करके रखना है तो हमें मार्केट वाला एलोवेरा जेल ही चाहिए। तो यहाँ पे मैं विटामिन ई की एक कैप्सूल ऐड कर रही हूँ। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो यहाँ पे आप दो कैप्सूल ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मिक्स करते हुए देखिए ये हमें थोड़ा सा थिक लग रहा है, तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी ऑलिव ऑयल, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा कोकोनट ऑयल का यूज़ नहीं करूँगी। सर्दियों के मौसम में जम जाता है कोकोनट ऑयल, तो जब हमें लगाना होगा तो इसे हमें या तो हल्का सा करना होगा या फिर हमें इसे धूप में रखना होगा। इसके लिए मैं यहाँ पे ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो सिर्फ कोकोनट ऑयल का ही इस्तेमाल करें, बट इस्तेमाल करने के पहले आपको थोड़ा सा धूप दिखाना पड़ेगा इसे। तो अच्छे से मिक्स करके, और इसे मैंने पानी लिया था, बाउल में पानी गर्म करके उसमें मैं रखी थी पाँच से दस मिनट तक। ये हल्का सा ऑम हो गया है और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इस तरह से आपको एयर टाइट कंटेनर में शिफ्ट करके इसे आपको रखना है धूप में कम से कम दो से तीन दिन के लिए।
तो उसके बाद क्या करना है, हमें इसे स्टोर करके रख लेना है और फेस को क्लीन करने के बाद हमें टैप टैप करके पूरे फेस पे लगाना है और मसाज करना है कम से कम दो से तीन मिनट तक, जिससे कि हमारे स्किन के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो सके। इसे आपको पूरे फेस पे लगाना है, नेक एरिया पे लगाना है, हैंड पे भी लगा सकते हैं, लेग पे भी लगा सकते हैं। अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाला है फ्रेंड, इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप लोग बोलते हैं, आप लोगों की शिकायत होती है कि हमें इतना टाइम नहीं मिलता है कि हम बनाएं और फिर इस्तेमाल करें, तो फ्रेंड इसे रेगुलर बनाना भी नहीं है आपको। आपको क्या करना है, बना के स्टोर करके रख देना है फ्रिज में वन वीक के लिए। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको इसे दिन में दो बार अप्लाई करना है, दिन में, सुबह में या दोपहर में, शाम में, जब भी आपको टाइम मिलता है एक बार अप्लाई कर लीजिए। और नाइट में तो आपको इसे अप्लाई ही करना है, क्योंकि नाइट में अप्लाई करने के बाद जो रिजल्ट आपको मिलने वाला है वो अमेजिंग है। आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी, ग्लोइंग हो जाएगी, मुझे बोलने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। जब आप इसे एक दो बार अप्लाई करेंगे तो ज़रूर इसे अपने स्किन के रूटीन में शामिल करेंगे। तो इस तरह से अप्लाई करके हमें ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। तो मिलते हैं फ्रेंड ऐसे यूजफुल रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।